नमस्कार किसान भाइयों, फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं Rs technical kheti। तो आज हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आप थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि आज हम धान की ग्रोथ के बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि जो धान के किल्ले होते हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं कि अधिक की किलो की पैदावार कैसे करें जिससे कि हमें अच्छा मुनाफा हो सके और अच्छी हमारी जो है फसल वो हो सके। ठीक है, तो आज हम इसके बारे में बात करने वाले। तो मैं आपको चार उपाय बताऊँगा, यदि आपने चार उपाय फॉलो कर लिए तो आपकी धान की फसल जो है वह बहुत ही बेहतरीन हो जाएगी। तो सबसे पहले उपाय की बात करते हैं। सबसे पहला उपाय जो है, जब आपकी फसल 15 से 20 दिन की होती है, यानी कि आपकी फसल 15 से 20 दिन के अंदर जो पौधा होता है, ठीक है, वो जड़ पकड़ लेता है और उसमें से कुछ किल्ले फूटने स्टार्ट हो जाते हैं। तो उस अवस्था में आपको क्या करना है, आपको नाइट्रोजन यानी कि यूरिया का प्रयोग करना है, प्लस आपको किस चीज़ का प्रयोग करना है, जिंक जो होती है उसका प्रयोग करना है। दोनों आपस में मिलाकर अपने हिसाब से, ठीक है, जितने भी आपका खेत है आप उसके हिसाब से उसे अपने खेत में बखेर सकते हैं। दूसरा उपाय आपको क्या करना है, दूसरा उपाय मैं आपको बता देता हूँ। दूसरा उपाय जो करना है, जैसे कि आपकी फसल एक महीने से ज़्यादा की हो जाती है तो उस कंडीशन में आपको अपने धानों में ज़्यादा पानी नहीं भरना है, जिससे क्या होगा, ठीक है, यदि आप पानी भरते हो और ना भरते हो उसका मैं अंतर बताता हूँ। यदि आप पानी नहीं भरते हो धानों में, यानी कि उंगली बैठा कर देखो तो उंगली आराम से ज़मीन में बढ़ जाए, ठीक है, इतनी बस आपको गील रखनी है। उससे क्या होगा, जो सूर्य का प्रकाश है वह ऊपर से जो आता है, ठीक है, वो डायरेक्ट आपकी ज़मीन पर पड़ेगा। ज़मीन पर पड़ने के बाद जो धान के किल्ले होते हैं उस पर वह असर करेगा और वो गर्मी से उन किल्लों को जल्दी से जल्दी ऊपर को निकालेगा, नहीं बड़े करेगा। तो कुछ समय आपको ये नियम फॉलो करना है जब तक आपके किले अच्छे से फूटे नहीं करें। तो जैसे कि आप मोबाइल की स्क्रीन पर देख रहे हैं, ठीक है, जितने बड़े ये धान हैं इस अवस्था में आप एक दवाई का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि एग्री ह्यूमिक हुआ और एग्री बयासी हुआ। एग्री ह्यूमिक जो है इनकी ग्रोथ करेगा, यानी मेढ़ा जो है और ज़्यादा फैलाएगा, ठीक है, और एग्री बयासी जो काम करेगा उस दवाई को चिपकाने का काम करेगा, यानी स्टिकर का काम करेगा। तो आप इस दवाई का प्रयोग कर सकते हैं जिससे कि आपका मेढ़ा अधिक से अधिक हो जाएगा, जिससे कि हर किसान को ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा होएगा। और नेक्स्ट उपाय जो है वह अपनी फसल को रोग से बचाना है, ठीक है। जो रोग धान में आते हैं आपको अच्छे से स्प्रे करना है दवाइयों का, जिससे कि आपके खेत में कोई रोग नहीं आ पाए, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर खेत, बिल्कुल ये बहुत ही बढ़िया खेत है, ठीक है, जिसमें मैं वीडियो इसमें बना रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। इन दवाइयों का इस फसल में प्रयोग करा गया है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कितना अच्छी यहाँ पर ग्रोथ हो रही है, यहाँ पर कोई भी रोग नहीं है। यदि आप रोग मुक्त कर देते हैं अपने खेत से तो आपकी फसल अपने आप ही अच्छी हो जाती है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। मैंने सोचा कि क्यों ना अपने किसान भाइयों को इस बात को शेयर करूं जो दवाइयों का मैंने प्रयोग करा है और लाइव आपको रिजल्ट में दिखा रहा हूं इस वीडियो में। तो आप भी इन दवाइयों का प्रयोग कर सकते हैं और इस प्रकार आप खेती कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, यदि आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं अपने चैनल पर टेक्निकल विधि द्वारा खेती करवाता हूँ, जिससे कि हर किसान को ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो सके। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नई वीडियो के साथ।